Hello students, welcome back to all of you आज हम करेंगे tracing of number 5 हम 5 की recognition कर चुके हैं and then हमने हाँ पर tick भी किया था जिस bag में हमें 5 number दिया हुआ था So I hope आपको अब तक अच्छी तरह recognition हो गई होगी 5 number की आज हम करेंगे tracing the number 5 हम इसको trace करेंगे ये थोड़ा difficult है number 5 trace करना तो आप बार-बार इसकी practice करोगे तो आपको अच्छी तरह से इसकी recognition भी होगी और आपको इसकी tracing करने भी आ जाएगी Okay students, तो आप बार-बार इसकी practice करोगे चलो मैं बताती हूँ इसको trace कैसे करते हैं देखो, ये हमीं दी हुई है Slipping Line Slipping Line अल्रेडी हम कर चुके हैं कैसे trace करते हैं तो Slipping Line तो आप easily draw करी लोगे ऐसी draw करते हैं Slipping Line चीक है उससे next देखो हमारी बनती है Standing Line Standing Line भी आपको पता है कैसे draw करते हैं ये भी आप easily draw कर लोगे ये बना दी हमने Standing Line And then ये बनता है हमारा Left Open Curve Left Open Curve, Right Open Curve इनके भी हम अच्छी तरह से Recognization कर चुके हैं है ना तो ये बनता हमारा Right Open Curve इसको भी हम वैसे draw करेंगे जैसे हम Right Open Curve को करते थे तो ये बन गया हमारा Right Open Curve And then ये बन गया हमारा Number 5 आपको कुछ नहीं करना है पहले First हमें देखना है ये बनता है हमारी Slipping Line तो then हम इनको Join करना है Second बनता है हमारी Slipping Line इसको Dot To Dot Join करना है And Last में हम देखते हैं कि ये Right Open Curve बन रहे तो इसको भी हम वैसे draw करेंगे जैसे हम Right Open Curve को करते थे तो ये बन गया हमारा Number 5 ओकी आप इसको अच्छी तरह से Tracing की Practice करोगे Parents आप बच्चों को Dots लगा कर दे Notebooks पे ताकि अच्छी तरह से उनको Trace कर सके उनको अच्छी तरह से इसकी Practice हो सुके Students आप बार-बार इसकी Practice करोगे तभी आपको ये Draw करना आएगा ठीक है आप अम्मा का कहना मानोगे ठीक है आप Study करोगे तभी आपको अच्छी तरह से Revision होगी इन Numbers की ठीक है ओके आप अब इनकोई Practice करोगे ठीक है Students तब तक के लिए बा-बाई